हेलो फ्रेंड्स, अभी तक के Tutorials में मैंने आपको बताया कि पाइथन में हर चीज़ ऑब्जेक्ट होती है। ऑब्जेक्ट हमारे दो टाइप के हो सकते हैं, Mutable ऑब्जेक्ट और Immutable Objects. अपने आज के ट्यूटोरियल में हम इन दोनों टाइप के ऑब्जेक्ट्स में डिफरेंस किस तरीके से पता करेंगे ये सीखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। Mutable and immutable objects. Objects in Python may be mutable और Immutable. अब हम देखते हैं इन वर्ड्स का क्या मीनिंग है। Mutable ऑब्जेक्ट से मतलब यह है हमारा कि आप उन ऑब्जेक्ट्स की वैल्यू को चेंज कर सकते हैं, पर Immutable Objects की वैल्यूज को आप चेंज नहीं कर सकते। Mostly fundamental types in Python are immutable. इसके बाद numbers, strings, tuples are all immutable objects. Number, string और टपल्स ये हमारे Immutable Objects होते हैं। उसके बाद Mutable कैटेगरी के अंदर हमारे list, directories and other objects depending upon implementation. Python में जब आप काम कर रहे होते हैं तो कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि आपके ऑब्जेक्ट्स की वैल्यू चेंज हो रही है, पर रियलिटी में ऐसा नहीं होता है। उस सिचुएशन में आप आईडी फंक्शन को यूज करके पता कर सकते हैं कि आपके ऑब्जेक्ट्स की वैल्यू चेंज हो रही है या नहीं। तो चलिए आईडी फंक्शन का एक एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ पे मैंने अपना पाइथन शेल ओपन कर लिया है। अभी मैंने आपको बताया कि नंबर्स हमारे Immutable Objects होते हैं, तो यहाँ हम नंबर्स के ऊपर एक एग्जाम्पल लेके देखेंगे। यहाँ मैंने ए नाम का एक वेरिएबल लिया और उसे 43 वैल्यू असाइन कर दी। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि 43 मेरा एक ऑब्जेक्ट है जिसे मैंने ए वेरिएबल को असाइन कर दिया है, या हम ये भी कह सकते हैं कि ए वेरिएबल मेरा 43 ऑब्जेक्ट को रेफर कर रहा है। एंटर प्रेस करती हूँ। मैंने आपको बताया था कि हम आईडी फंक्शन को यूज करके अपने Mutable और Immutable Objects के बारे में पता कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैं आईडी लिखूंगी और ब्रैकेट के अंदर ए लिख दूंगी, एंटर प्रेस करूंगी। ये हमारे 43 ऑब्जेक्ट की आईडी है। उसके बाद मान लीजिए मैं ए की वैल्यू चेंज करके 23 कर देती हूँ, एंटर प्रेस किया और फिर से आईडी फंक्शन को यूज करके हम अपने इस ऑब्जेक्ट की आईडी देखते हैं। यहाँ पे मैंने अपने ऑब्जेक्ट 43 को चेंज करके 23 कर दिया और 23 की आईडी देखी। आप देखेंगे यहाँ पे आईडी अब डिफरेंट हो रहा है, 43 की अलग है, 23 की अलग है। जनरली इस सिचुएशन हम ये सोचते हैं कि हमारा Immutable ऑब्जेक्ट जो कि नंबर है अपनी वैल्यू चेंज कर रहा है। पहले हमने आईडी ऑफ ए लिखा तो हमें अलग आईडी मिली, दूसरी बार हमने आईडी ऑफ ए लिखा तो हमें अलग वैल्यू मिली, पर ऐसा नहीं है। यहाँ पे हमने क्या किया है, अपने वेरिएबल को डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट असाइन कर दिए हैं। मान लीजिए यहाँ पे अगर मैं ए को फिर से 43 असाइन कर दूं और, और फिर से आईडी फंक्शन की हेल्प से आईडी देखें तो वही पहली वाली आईडी मिलेगी मुझे 43 की। इससे हमें पता लगता है कि 43 ऑब्जेक्ट जो है वो मेरा बदला नहीं था। इसके बाद अगर मैं किसी वेरिएबल b को 43 वैल्यू असाइन कर दूं और इसकी आईडी अब देखें तो आप देखेंगे वही आईडी है। और इसके बाद आप चाहें तो डायरेक्ट 43 लिख के भी कर सक, पता कर सकते हैं यही। इससे हमें पता लगता है कि हमारे नंबर Immutable Objects हैं। इस तरीके से आप आईडी फंक्शन को यूज करके Mutable और Immutable Objects के बीच डिफरेंस पता कर सकते हैं। अपने इस ट्यूटोरियल में इतना ही। Thank you.